Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ शाही भिंडी बनाने का एकदम नया तरीका। एक बार बना करके खा लेंगे ना, उंगलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाएंगे, इतने ज़्यादा ये स्वादिष्ट लगेगी। शाही भिंडी बनाने के लिए मैंने लिया है 500 ग्राम भिंडी। भिंडी को हमें टॉप और बॉटम कट कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें चीरा लगाना है। तो चीरा हम जो है आराम से लगाएंगे ताकि भिंडी हमारी अलग ना हो, एक तरफ से जुड़ी हुई रहनी चाहिए। आप लोगों को मैं अंदर दिखाती हूँ कितना सारा स्पेस हमारी भिंडी में हो जाता है। इस तरीके से आप चीरा लगाते हो तो। तो भिंडी में चीरा लगाने से पहले हम भिंडी को दो तीन बार पानी में वॉश करेंगे और कपड़े से साफ़ कर लेंगे ताकि बिल्कुल भी पानी ना रहे। और भिंडी यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ की लिया है, तो आप भी ध्यान रखिएगा मीडियम साइज़ की भिंडी लेंगे, एकदम सॉफ्ट, और खड़ी भिंडी का हम यूज़ करेंगे। तो सारी भिंडी मैंने यहाँ पर चीरा लगा करके तैयार कर लिया है। चलिए अब हम मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर मैंने ले लिया है साहूजी मसाला। अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी आप यहाँ पर मसाला यूज़ कर सकते हो जो आप पसंद करते हो। साथ में आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर यूज़ किया है मैंने। इसी के साथ थोड़ा सा इसमें हम नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ले लिया मैंने आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट। सभी मसाले को हम मिक्स कर लेते हैं। मसाले में अगर आप लहसुन का पेस्ट डालते हो ना, बहुत ही बढ़िया खुशबू और टेस्ट आएगा मसाले का। मसाला रेडी हो गया है, भिंडी ले लेते हैं हम और इसमें हम चीरा लगाए थे ना, उसमें अच्छे से मसाले को अंदर फिल कर देंगे। तो इस तरीके से आप आराम से भिंडी तैयार कर लीजिए। भिंडी हमारी यहाँ पर तैयार हो चुकी है। अब इसे पकाने के लिए एक कढ़ाई लिया है मैंने, गर्म होने के लिए रख देते हैं कढ़ाई को और इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। तो चम्मच से ऑयल ऐड कर रहे हैं तो एक चम्मच ले लीजिए और मैं यहाँ पर पायली से दो पायली ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। ऑयल गर्म हो जाएगा, इसमें हम भिंडी डालेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पे भिंडी हम पकाएंगे ना धीमी धीमी आंच में, तो अच्छे से और अंदर तक पकेगी। तो इसे मिक्स कर देते हैं। इसे हमें ढकना नहीं है, खुले में पकाना है। तो इसे बीच बीच में मिक्स करते रहेंगे और पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। जब तक ये पकेगी ना भिंडी हमारी, तब तक हम ग्रेवी के लिए मसाला रेडी करेंगे। तो एक छोटा ग्राइंडिंग जार लिया है मैंने और इसमें ऐड करेंगे हम प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने यूज़ किया है यहाँ पर। साथ में हम लेंगे कुछ खड़े मसाले, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का। खड़े मसाले आप कोई भी यूज़ कर सकते हो जो आप पसंद करते हो। साथ में थोड़ा सा लिया है मैंने पत्थर का फूल और इसी के साथ आधा चम्मच इसमें हम जीरा ऐड करेंगे। एक तेज़पत्ता मैंने तोड़ करके यूज़ किया है और साथ में हम इसमें ऐड करेंगे मूंगफली। तो थोड़ा सा मूंगफली यूज़ करेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद ये हल्का दरदरा ग्राइंड हुआ है तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ मैं। इसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच ऐड करेंगे। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पर एक टुकड़ा अदरक और चार पाँच कली लहसुन की यूज़ कर सकते हैं।
कैप लगा करके हम ग्राइंड कर लेंगे। यह हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है मसाले का, इसे साइड में रख देते हैं और इसी ग्राइंडिंग जार में जो है हम टमाटर का पेस्ट तैयार करेंगे। तो एक मीडियम साइज़ के टमाटर को बड़े टुकड़ों में चॉप किया है मैंने और इसे ग्राइंड कर लेंगे तो हमारा पेस्ट टमाटर का रेडी होगा। भिंडी भी यहाँ पर पाँच मिनट हो गई है, बीच बीच में इसे जो है मैं मिक्स करती गई हूँ ताकि ये जले नहीं और भिंडी हमारी सॉफ्ट हो गई है, रेडी है। आप चाहें तो इसे हल्का सा चम्मच से प्रेस करके भी चेक कर सकते हैं। अब भिंडी को हम बाहर निकाल करके रख लेते हैं। उसके बाद ग्रेवी बनाने के लिए इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप सरसों का तेल पसंद करते हैं ना तो उससे भी आप बना सकते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद एक चम्मच जीरा ऐड किया मैंने, जीरा क्रैश हो गया है। अब इसमें हम एक तेज़ पत्ता ऐड कर देंगे। साथ में हम ऐड करेंगे इसमें मसाला जो हमने ग्राइंड किया था। गैस का फ्लेम मीडियम और लो के बीच में रखेंगे। मिक्स करते हुए आठ दस मिनट तक हम पकाएँगे। जैसे ही आप देखो मसाले का कलर चेंज हो गया है, ऑयल जो है ना अलग अलग दिखाई देने लगा है थोड़ा थोड़ा सा। फिर इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, कम ज़्यादा किया जा सकता है, सब्ज़ी थोड़ी स्पाइसी रहेगी ना तो टेस्टी लगेगी। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है मैंने और इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। सभी मसाले को मिक्स कर देते हैं। एक मिनट तक मैंने मसाले को मिक्स करते हुए पकाया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। फिर से इसे हम मिक्स करेंगे और चार पाँच मिनट तक पका लेंगे जब तक कि टमाटर का पेस्ट अच्छी तरह से पक ना जाए। ध्यान रखिएगा टमाटर का पेस्ट बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए। अगर ये कच्चा रहेगा ना तो सब्जी में जो है ना कच्चा फ्लेवर आ जाता है। लगभग मुझे यहाँ पे पंद्रह सोलह मिनट का टाइम हो रहा है मसाला तैयार करते हुए। अब इसमें हम एक कप पानी ऐड करेंगे। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से क्वांटिटी पानी की कम ज़्यादा कर सकते हो। मिक्स कर दिया है मैंने यहाँ पर पानी को। अब इसमें एक चम्मच भर करके नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया बारीक चॉप करके ऐड करेंगे और मिक्स करके हम जो है मीडियम फ्लेम पे हल्का सा बॉयल आने का वेट करेंगे। जैसे ही बॉयल आना शुरू होगा ग्रेवी से, हम इसमें डालेंगे भिंडी। भिंडी को भी मिक्स कर देते हैं और इसे हम ढक करके थोड़ी देर छोड़ देते हैं, लगभग पाँच मिनट के लिए, ताकि भिंडी जो है ना ग्रेवी के साथ अच्छे से पक जाए। जब ग्रेवी के साथ और अच्छे से पकेगी ना, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो ये मैंने यहाँ पर पाँच मिनट के बाद कैप उठाया है। थोड़ा सा ऊपर से हम इसमें डालेंगे साहूजी मसाला, मिक्स कर देंगे और हमारी यहाँ पर शाही भिंडी बन करके हो गई है तैयार। कलर बहुत ही प्यारा दिख रहा है ना, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आप घर पर इसे बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि कितना ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है शाही भिंडी खाने में। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी पसंद ज़रूर आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.